नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 reader publication. तो दोस्तों, आज की जो वीडियो लेकर आया हूं स्पेशली डॉक्टर्स के अभिवादन के लिए लेकर आया हूं। इस वीडियो में डॉक्टर्स के बारे में ही आपको बताने जा रहा हूं। जितनी इनकी तारीफ़ की जाए, जितना इनका धन्यवाद दिया जाए या इनके गुणगान किए जाएँ, उतने ही कम है। देखिए, डॉक्टर्स के साथ साथ पैरामेडिकल स्टाफ में जितने भी हमारे कर्मचारी आते हैं, चाहे मैं उसमें स्टाफ नर्स की बात करूं, चाहे मैं उसमें कोई भी आता है पैरामेडिकल स्टाफ में, साथ ही जो NHM कर्मचारी हैं, सभी ने एकजुट होकर एक आवाज़ बुलंद पेश की है कि भाई कोरोना से जब हमारा प्रदेश जूझ रहा है और जो हरियाणा प्रदेश के सीएम मनोहर लाल खट्टर उन्होंने घोषणा की भाई डॉक्टर्स को और पैरामेडिकल स्टाफ को हम डबल सैलरी देने जा रहे हैं, तो इसी को लेकर इन सभी डॉक्टर्स ने और पैरामेडिकल स्टाफ ने सरकार को बोला कि आप इस पूंजी का इस्तेमाल जो है कोरोना से पीड़ित लोगों के बचाव कार्य में और उनको दोबारा से ही उसी स्थिति में लेकर आने के लिए कीजिए। हमारा ज़मीर इसकी इजाज़त नहीं देता कि हम इस संकट की घड़ी में प्रदेश से दोगुना वेतन लें, हमारा फ़र्ज़ है हम इस पर कार्यरत करेंगे। ये उनका बड़प्पन है, तो उनकी जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। तो वीडियो शुरू करने से पहले और पूरी खबर बताने से पहले रिक्वेस्ट आज ये नहीं करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आज ये रिक्वेस्ट करूँगा कि डॉक्टर्स को बार बार अभिवादन दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इनके इस अभिवादन को ऊपर तक पहुंचाने के लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए। यही आज की इस वीडियो में आशा करूंगा। और पिछली कुछ वीडियो में कमेंट देख रहा था, कुछ भाई कह रहे हैं कि सर हमें डोनेशन देना चाहते हैं, जो मुख्यमंत्री रिलीफ फंड एक अकाउंट बनाया गया है उसमें डोनेशन देना चाहते हैं। कुछ चैनल वालों ने जो है फ्रॉड वीडियो इसको लेकर बना रखी बना रखी है, तो आप एक सही वीडियो बनाइए कि हम किस प्रकार से जो है मुख्यमंत्री रिलीफ फंड में डोनेट कर सकते हैं। तो एक बढ़िया वीडियो लेकर आने वाला हूँ जिसमें आपको बताऊँगा कि भी स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से आप मुख्यमंत्री रिलीफ फंड में डोनेट दे सकते हैं या फिर उसमें अपना योगदान दे सकते हैं जो प्रदेश के काम आए और देश के काम आए। तो चलिए आज की जो न्यूज़ है उसको देख लेते हैं। NHM कर्मियों का दोगुना वेतन लेने से इनकार, सीएम का आभार जताया। देखिए, ना सिर्फ इनकार किया, उन्होंने ये भी कहा कि माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने जो हमारे लिए करने की कोशिश की या प्रयास किया उसका हम उसके लिए हम उनका आभार प्रकट करते हैं। सीएम को लिखा पत्र, संकट की इस घड़ी में दोगुने वेतन की इजाज़त नहीं देता जमीर, इस पैसे को कोरोना पीड़ित की राहत में करे इस्तेमाल संघ। NHM कर्मचारी संघ के प्रदेशाध्यक्ष रिहान रजा ने बताया कि प्रदेश में हर महीने NHM कर्मचारियों का वेतन करीब 30 करोड़ रुपए बनता है। सरकार से आग्रह है कि NHM कर्मचारियों को दिए जाने वाले दोगुने वेतन राशि का इस्तेमाल कोरोना पीड़ितों की राहत के लिए कर लें। अब इस महामारी के दौरान भी सभी कर्मचारियों से विचार विमर्श करने के बाद यह निर्णय लिया गया कि इस महामारी में सेवा देने के बदले NHM कर्मचारी राष्ट्र व जनहित में दोगुना वेतन नहीं लेंगे। ठीक है, दोगुना वेतन को लेकर स्वास्थ्य व अन्य कर्मियों में असमंजस है। लांबा जी का भी ये कहना, सर्व कर्मचारी संघ हरियाणा के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष लांबा व महासचिव सतीश सेठी ने कहा कि कोरोना से लड़ाई लड़े स्टाफ को दोगुना वेतन देने की घोषणा के बाद असमंजस की असमंजस की स्थिति है। कुछ डॉक्टर, नर्स व अन्य paramedical staff प्रत्यक्ष तौर पर कोरोना से लड़ाई लड़ रहे हैं तो कुछ अप्रत्यक्ष तौर पर लड़ रहे हैं। यह भी असमंजस है कि ठेके पर लगे सफाई कर्मचारी, security guard, ward servant, liftman, electrician, plumber, धोबी, माली, चपरासी आदि कर्मचारियों को डबल वेतन मिलेगा या नहीं मिलेगा। घोषणा व एक्सग्रेशिया राशि को स्पष्ट करने की मांग की है। तो डॉक्टर्स की बहुत बढ़िया पहल NHM कर्मचारियों की कि भाई वो डबल यहाँ पर सैलरी नहीं लेना चाहते और वो चाहते हैं कि इस पैसे का जो है प्रयोग कोरोना पीड़ितों की भलाई में प्रदेश की सरकार और HARYANA की सरकार करे। तो जितना इनका आभार प्रकट शुक्रिया अदा किया जाए, किन लफ्ज़ों में किया जाए हमारे पास शब्द नहीं है, जनता है वही इनका शुक्रिया अदा कर सकती है। ठीक है, अध्यक्ष यहाँ ने कहा कि उनकी सरकार से सिर्फ इतनी मांग है कि हमेशा अग्रिम पंक्ति में खड़े रहकर प्रदेश और प्रदेशवासियों की सेवा करने वाले NHM कर्मचारियों का सरकार बस भविष्य सुनिश्चित कर दे। अंत में उन्होंने सरकार से यह भी मांग की कि HARYANA सरकार NHM कर्मचारियों का वेतन टुकड़ों में देने की बजाय एक मुश्त राशि में उपलब्ध करवाना भी सुनिश्चित करे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। I hope video काफ़ी पसंद आई होगी। Keep watching, keep supporting your own YouTube channel MD2 Reader publication. Thank you very much.